दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Joseph Andrews को। देखने में तो ये एक नाम लगता है दोस्तों, लेकिन ये एक नोवेल है जिसे लिखा है दोस्तों Henry Fielding ने। Henry Fielding के जन्म की बात करें दोस्तों, इनका जन्म हुआ था 22 अप्रैल 1707 में और इनकी डेथ दोस्तों 8 अक्टूबर 1754 में हुई थी। अगर दोस्तों एग्जाम में आपसे ये पूछा जाए कि Henry Fielding किस सेंचुरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों, तो आपको बताना है कि Henry Fielding जो हैं वो एटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते हैं और इन्हें Henry Fielding को फादर ऑफ English नोवेल भी कहा जाता है। ठीक है, ये थी बेसिक इंफॉर्मेशन। तो आज हम एक नोवेल को डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों जिसका नाम है Joseph Andrews. सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा सा Joseph Andrews के बारे में हम जान लेते हैं। जैसे कि Joseph Andrews एक नोवेल है जिसको लिखा है Henry Fielding ने और इसको पब्लिश कब कराया गया था दोस्तों, 1742 में इस नोवेल को दोस्तों पब्लिश कराया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करते करते हैं Joseph Andrews के कंप्लीट या फिर ओरिजिनल टाइटल की, तो इसका टाइटल दोस्तों यहां से शुरू होता है और यहां तक इसका कंप्लीट टाइटल है the history of the adventures of Joseph Andrews and his friend mister Abraham Adams. ये इसका दोस्तों कंप्लीट टाइटल है। तो ये इंफॉर्मेशन आप लोगों को याद रखनी है क्योंकि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी दोस्तों पूछे जाते हैं। अब दोस्तों सबसे मेन चीज किसी भी नोवेल को पढ़ने के लिए होते हैं उसके करेक्टर्स। तो हम लोग यहाँ पर इसके करेक्टर्स को जानेंगे क्योंकि करेक्टर्स को जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। अगर हम किसी नोवेल को पढ़ते हैं तो एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि ये नोवेल है, या तो पहले तो आपका जो क्वेश्चन बनता है वो जोनरा से बनता है कि ये नोवेल है या कुछ और है, ठीक है। फिर बनता है उसकी पब्लिकेशन डेट से, उसके राइटर से, है ना, या फिर उसके बैकग्राउंड से कि ये नोवेल जो है किसका सीक्वल है, प्री सीक्वल है, क्या है, ठीक है। फिर उसके अलावा मेन चीज होती है दोस्तों करेक्टर्स। तो मैं यहाँ पर आपको करेक्टर्स जो है खास खास वो बताने वाला हूं। इसके अलावा जो भी करेक्टर रह जाएंगे वो मैं आपको जब स्टोरी को नैरेट करूंगा तब बताता हुआ चलूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों मेन करेक्टर्स की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला है दोस्तों Joseph Andrews, जो कि हमारे इस नोवेल का क्या है, हीरो है। Joseph Andrews हमारे इस नोवेल का हीरो है, हमारे इस नोवेल का नायक है। इसके अलावा दोस्तों सर थॉमस बूबी, जो Joseph Andrews के दोस्तों मास्टर हैं। देखिए Joseph Andrews जो हमारा हीरो है ये एक नौकर के तरह काम करता है, किसके यहाँ पर, सर थॉमस बूबी के यहाँ पर, ठीक है। और ये जब कितने साल का था जब इसने दोस्तों जॉब स्टार्ट कर ली थी, टेन इयर्स का था, मात्र दस साल के थे Joseph Andrews जब इन्होंने सर थॉमस बूबी के यहाँ पर अपनी जॉब ज्वाइन कर ली थी। लेडी बूबी, ये कौन है दोस्तों? वाइफ ऑफ थॉमस बूबी हैं। लेडी बूबी जो हैं ये एक कामुक औरत हैं, मतलब इनकी निगाहें जो हैं वो जोसेफ के लिए जो हैं वो गलत होती हैं, क्योंकि लेडी बूबी जोसेफ के साथ फिजिकल रिलेशन बनाना चाहती हैं। तो इनकी कहानी भी हमें काफी देखने के लिए मिलेगी इस नॉवल के अंदर। इसके अलावा मिस्टर एडम्स, इनका पूरा नाम मिस्टर अब्राहम एडम्स है। ये दोस्तों एक क्लर्जी मैन है, मतलब कि एक पादरी हैं। इसके अलावा दोस्तों ये फ्रेंड ऑफ जोसेफ भी हैं। और मिस्टर अब्राहम एडम्स को दोस्तों हम किस नाम से भी जानते हैं? Second hero of the play के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों फैनी गुडविल, जो फैनी गुडविल है ये जोसेफ की बिलव्ड है, जोसेफ इनसे प्यार करता है। Mrs Slipslop, maid of Lady Booby, देखिए दोस्तों ये जो मिसेस स्लिपस्लोप है ये मेड है किसकी? लेडी बूबी की। और ये स्लिपस्लोप जो है दोस्तों ये सेड्यूस करती हैं किसको? जोसेफ को। ये भी जोसेफ के साथ क्या करना चाहती हैं? फिजिकल रिलेशन बनाना चाहती हैं जोसेफ के साथ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। पीटर पाउंस, पीटर पाउंस जो है दोस्तों ये लेडी बूबी का क्या है? फाइनेंसर कह सकते हैं, मैनेजर कह सकते हैं, या फिर खजांची जो होता है ना वो इसको लेडी बूबी का खजांची हम कह सकते हैं। किसको? पीटर पाउंस को। ये दोस्तों बहुत ही अच्छा करेक्टर है। बाकी सारे जो करेक्टर्स मैं आपको बता रहा हूं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट करेक्टर्स हैं, इनको आप मिस नहीं करना है आपको, ठीक है। मिस्टर बूबी, मिस्टर बूबी जो है दोस्तों ये आ, सर थॉमस बूबी के क्या है? नेफ्यू हैं, ठीक है। और जो ये मिस्टर बूबी हैं ये मिस्टर बी के नाम से जाने जाते हैं। एक रिचर्डसन का, सैमुअल रिचर्डसन का नोवेल है दोस्तों पामिला, उसके अंदर ये मिस्टर बी के नाम से जाने जाते हैं। तो इसके अंदर यानी कि Joseph Andrews के अंदर इनका भी रोल दिखाया गया है। नेक्स्ट करेक्टर है पामिला एंड्रयूज, जो कि मिस्टर बूबी की वाइफ हैं और जोसेफ जो हमारी कहानी का हीरो है उसकी सिस्टर है। आई होप इतने करेक्टर्स आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। कुछ और इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं जैसे कि मिस्टर एंड मिसेस टोवाउस, ये दोनों दोस्तों पति पत्नी हैं और ये दोनों दोस्तों चलाते हैं किसको? एक सराय को चलाते हैं। एक सराय के ये दोनों मालिक हैं जिसके अंदर हमारा आ, हीरो जो है एक बार रुकेगा। बेटी, बेटी जो है दोस्तों मिस्टर एंड मिसेस टोवाउस के यहां पर क्या है? मेड है, मतलब एज सराय जो है उसकी साफ सफाई जो करती है ये बेटी नाम की लड़की करती है।
इसके अलावा दोस्तों एक करेक्टर और मिलेगा हमें लियोनोरा नाम से। ये एक कंफ्यूज्ड वुमेन है जिसको दो लड़के प्यार करते हैं और ये उनमें से चुनाव करना चाहती है। तो इसकी आंटी बताती है कि तुम्हें पैसे वाले लड़के का चुनाव करना चाहिए क्योंकि पैसा जो है जिंदगी में बहुत ज्यादा मैटर करता है। तो ये अपनी आंटी के कहने पर पैसे वाले लड़के को चुन लेती हैं और जो लड़का इन्हें सच्चा प्यार करता है, गरीब लड़का, उसको ये छोड़ देती हैं। इसके अलावा दोस्तों होरेशियो, होरेशियो जो है ये एक गरीब लड़का है जो लियोनोरा को प्यार करता है, जिसको दोस्तों लियोनोरा नहीं चुनती क्योंकि ये एक गरीब लड़का है। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों बेलरमाइन। बेलरमाइन जो है ये एक ग्रीडी यानी कि लालची आदमी है और लियोनोरा को प्यार करता है, लेकिन जब लियोनोरा के फादर कहते हैं कि वो दहेज में कोई भी चीज उसे नहीं देंगे तो दोस्तों ये बेलरमाइन जो है ये लियोनोरा से शादी नहीं करता है। ठीक है, अगला करेक्टर है दोस्तों पैडलर। पैडलर जो है एक बहुत ही अच्छा इंसान है। ये एक छोटा सा विक्रेता है जो सामान लेकर रोड पे बेचता रहता है। ये कई बार Joseph Andrews और मिस्टर अब्राहम एडम्स की दोस्तों मदद करता है। अगला करेक्टर है दोस्तों स्पोर्ट्समैन। स्पोर्ट्समैन जो है दोस्तों ये मिलता है मिस्टर एडम्स को एक जर्नी के दौरान। ये दोस्तों एक शिकारी है और ये शिकार करता रहता है और अपनी तारीफ में बड़ी-बड़ी डींगे हाँकता है। इसके अलावा दोस्तों हंटर ऑफ मैन, ये करेक्टर भी आपको दोस्तों इस प्ले के अंदर देखने के लिए मिलेगा। ये थे सारे दोस्तों खास करेक्टर। जो भी करेक्टर्स बचे हैं मैं आपको इस कहानी के दौरान ही बताता रहूंगा। सबसे मेन चीज मैं आपको अब बताना चाहता हूं कि एक नोवेल है दोस्तों जिसका नाम है पामिला, जिसका जो अनदर टाइटल है वो वर्च्यू रिवार्डेड है। और इसको किसने लिखा है? सैमुअल रिचर्डसन ने लिखा है। कब लिखा है दोस्तों? 1740 में लिखा है, जिसके अंदर ये बताया गया है कि एक लड़की अपनी चेस्टिटी, मतलब दोस्तों कह सकते हैं कि अपनी वर्जिनिटी को बचाने के लिए लोगों से बचती हुई फिरती है, लोग उसे करप्ट करना चाहते हैं उस, लेकिन वो अपनी चेस्टिटी को, अपनी वर्जिनिटी को बचाकर रखती है। सैमुअल रिचर्डसन ने ऐसा ही एक नोवेल लिखा था। तो उसके ही तरह, उसकी ही जवाब में दोस्तों Joseph Andrews लिखा है Henry Fielding ने कि लड़के, लड़कियां ही ऐसी नहीं होती जो अपनी चेस्टिटी को बता, बचाना चाहती हैं, जो वफादार होती हैं, जो अच्छी होती हैं करेक्टर की, ऐसी लड़कियां ही नहीं होती, ऐसे लड़के भी होते हैं। तो जो Joseph Andrews है इस नोवेल के अंदर, Joseph Andrews जो है एक ऐसा लड़का है जो औरतों से अपनी वर्जिनिटी को बचाना चाहता है, अपने, अ, जो ये चेस्टिटी है इसको बचाना चाहता है, ठीक है। तो ये जो नोवेल पब्लिश हुआ था दोस्तों 1742 में हुआ था, जिसमें ये दिखाया गया है कि जो लड़के होते हैं वो भी सीधे साधे होते हैं, लड़कियां उन्हें परे-, परेशान करती हैं, उन्हें करप्ट करना चाहती हैं। तो दोस्तों पामिला के रेस्पॉन्स में Joseph Andrews को Henry Fielding ने लिखा था। I hope ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को समझ में आई है। बढ़ते हैं दोस्तों अब इसकी कहानी की तरफ। इस कहानी की शुरुआत Joseph Andrews से होती है, जो इस कहानी का हीरो है और एक बहुत ही सीधा साधा लड़का है, जिसने मात्र 10 साल की उम्र में ही अपने इलाके के एक अमीर आदमी सर थॉमस बूबी के यहाँ पर नौकरी करना शुरू कर दिया था। देखिए, जब Joseph Andrews ने नौकरी करना स्टार्ट किया था वो मात्र 10 साल के थे। Joseph Andrews को सर थॉमस बूबी के यहाँ पर नौकरी करते हुए कई साल हो चुके थे। जब 10 साल के थे नौकरी करना स्टार्ट किया था और अब नौकरी करते करते कई साल हो चुके हैं, मतलब जोसेफ की उम्र अब 17 साल की हो चुकी है। वह कई कामों में, घर के कई कामों में निपुण बन चुके हैं। एक दिन Joseph Andrews जो हैं अपने मालिक के घोड़े को रेस करा रहा होता है, तभी सर थॉमस बूबी की वाइफ, जिनका नाम लेडी बूबी है, उनकी नज़र Joseph Andrews पर पड़ती है। Joseph Andrews उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है और Joseph Andrews के साथ वो सेक्सुअल प्लेजर को एंजॉय करना चाहती हैं। अपने इन गलत इरादों में कामयाब होने के लिए लेडी बूबी जोसेफ को अपना फुटमैन बना लेती हैं। फुटमैन क्या होता है दोस्तों? जो उनके ही काम करेगा, मतलब उनको खाना परोसेगा, उनके कपड़े वपड़े सही करेगा या फिर उनके लिए दरवाजा खोलने का काम करेगा। जो लेडी बूबी हैं वो एंड्रयूज को अपनी सर्विस में ले लेती हैं, लेकिन लेडी बूबी के अलावा Joseph Andrews पर एक पादरी की निगाह भी होती है जिनका नाम मिस्टर एडम्स है। इनका पूरा नाम मिस्टर अब्राहम एडम्स है, जो जोसेफ को धार्मिक और नैतिक शिक्षा देना चाहते हैं। जैसे ही दोस्तों जोसेफ को मिस्टर एडम्स लेटिन भाषा सिखाना शुरू करने ही वाले होते हैं, तभी बूबी परिवार जोसेफ को अपने साथ लेकर लंदन चला जाता है। लंदन शहर के तेज तर्रार नौकरों के सामने जोसेफ अपने आप को अनुभवहीन फील करता है। जब जोसेफ लगभग 21 साल का हो जाता है तो उसके मालिक सर थॉमस बूबी की मृत्यु हो जाती है। थॉमस बूबी की मृत्यु होने के बाद इनकी पत्नी लेडी बूबी को पूरी तरह से आजादी मिल जाती है कि वह जोसेफ को सेड्यूस कर सके और उसके साथ सेक्सुअल प्लेजर का आनंद ले सके। लेडी बूबी कई कामुक इशारे करती हैं Joseph Andrews को, लेकिन अपने इशारों में कामयाब नहीं हो पाती। लेडी बूबी की एक निजी सर्वेंट भी है जिसका नाम मिसेस स्लिपस्लोप है, जो जोसेफ से काफी बड़ी हैं। माना जाए तो जोसेफ की मां की उम्र की हैं, लेकिन वह भी Joseph Andrews के साथ शारीरिक संबंध बनाना चाहती हैं। लेडी बूबी जोसेफ को अपने कमरे में बुलाती हैं और उसे कामुक इशारे करती हैं। जो Joseph Andrews है वो लेडी बूबी के सारे इशारों को समझता है, लेकिन वो कैसा प्रिटेंड करता है कि वो किसी भी इशारे को नहीं समझ पा रहा है। तो लेडी बूबी के कई ऐसे इशारे करने के बावजूद ये जो Joseph Andrews है वो बहुत ही सीधा बनकर दिखाता है, जिसके बाद लेडी बूबी को जोसेफ के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वह डिसाइड करती हैं कि इस Joseph Andrews को अब नौकरी से निकालना पड़ेगा। वो अपने मैनेजर पीटर पाउंस को बुलाती हैं और कहती हैं कि जितनी भी पगार इस Joseph Andrews की बनती है इसे दो और यहां से भगाओ, इसे काम पर अब नहीं रखना है। असल बात तो यह थी कि Joseph Andrews लेडी बूबी के सारे इशारों को समझ रहा था, लेकिन वह अपनी वर्जिनिटी को खोना नहीं चाहता था, क्योंकि वह अपनी प्रेमिका फैनी गुडविल से बहुत प्यार करता है और शादी से पहले किसी के साथ भी संबंध नहीं बनाना चाहता। लेकिन लंदन में नौकरी खोने के बाद Joseph Andrews के पास अब काम तो कोई है नहीं, तो वह निश्चय करता है कि वो अपने घर वापस चला जाएगा और अपनी प्रेमिका के साथ ही रहेगा। अब वह अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए बहुत ही बेकरार है। फैनी गुडविल जो उसकी प्रेमिका है वह एक अनपढ़ लड़की है, लेकिन वह बहुत ही खूबसूरत है और दूध बेचकर अपना गुजारा करती है। जैसे ही Joseph Andrews अपने घर की तरफ निकलते हैं पैदल, तो रास्ते में उन्हें दो लुटेरे मिलते हैं। वह लुटेरे Joseph Andrews का सारा सामान छीन लेते हैं और पैसे भी छीन लेते हैं और उसके बाद Joseph Andrews की पिटाई भी करते हैं। पिटाई करने के बाद जब Joseph Andrews अधमरी हालत में हो जाता है तो वो उसके कपड़े भी उतार लेते हैं और उसे नंगा कर कर सड़क के किनारे फेंक देते हैं। वो वहां पर किनारे पर, सड़क के किनारे पर पड़ा रहता है। तभी अमीर लोगों की घोड़ा गाड़ी वहां से गुजरती है, जिस घोड़ा गाड़ी के अंदर कुछ अमीर लोग बैठे हुए हैं, साथ ही उनके परिवार की औरतें भी हैं और उसके अंदर एक वकील भी है, उन लोगों का एक वकील भी है। उन सभी लोगों की नजर Joseph Andrews पर पड़ती है। पहले तो ये सभी लोग Joseph Andrews को नजरअंदाज कर देते हैं कि ऐसे पागल लड़के की हमें मदद नहीं करनी चाहिए, लेकिन उनका वकील उनसे बताता है कि यदि हमने इस लड़के की मदद नहीं की तो हम कानूनी कार्रवाई में फंस सकते हैं। इसीलिए वो लोग Joseph Andrews की मदद करते हैं। जो घोड़ा गाड़ी चलाने वाला होता है उसके कोट को Joseph Andrews को पहनने के लिए दिया जाता है और Joseph Andrews को उस घोड़ा गाड़ी के अंदर नहीं बैठाया जाता, उसको बैठाया जाता है घोड़ा गाड़ी चलाने वाले के पास ही।
उस घोड़ा गाड़ी के रास्ते में एक सराय आता है। उस सराय में वो लोग Joseph Andrews को छोड़ देते हैं। और ये सराय किसका है? मिस्टर एंड मिसेस टोवाउस का यह सराय है। इस सराय के अंदर एक जवान लड़की जिसका नाम बेटी है, साफ सफाई का काम करती है। बेटी जो है वो जोसेफ की देखभाल करती है और उसे डॉक्टर को भी दिखाती है। Joseph Andrews को डॉक्टर को दिखाने के बाद यह पता चलता है कि Joseph Andrews को काफी काफी गहरी चोट आई है, जिससे उसे जान का खतरा भी है। लेकिन बेटी की अच्छी देखभाल करने के कारण Joseph Andrews को अगली ही सुबह होश आ जाता है। जोसेफ को देखने के लिए वहां के पादरी मिस्टर बारनबास भी आते हैं। सराय की मालकिन मिसेस टोवाउस जोसेफ के ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा होती हैं, क्योंकि Joseph Andrews वहां पर बिना पैसों के रुके हुए हैं। दूसरी तरफ मिस्टर अब्राहम एडम्स जो लंदन जा रहे हैं और अपने सरमन्स को पब्लिश कराने के लिए वो लंदन जा रहे हैं। रास्ते में वो एक सराय में रुकते हैं और वो कोई और सराय नहीं, मिस्टर एंड मिसेस टोवाउस का ही सराय है, जिसमें उनका मित्र जोसेफ रुका हुआ है। जैसे ही जोसेफ अपने मित्र मिस्टर एडम्स को देखते हैं तो वो बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और एक दूसरे को गले मिलते हैं। मिस्टर एडम्स जोसेफ के रहने के और खाने के पैसे चुकाते हैं और फिर कई दिन दोनों एक दूसरे के साथ गुजारते हैं। कई दिनों के बाद मिस्टर एडम्स के पैसे खत्म हो जाते हैं तो मिस्टर एडम्स अपने सरमन्स को गिरवी रखकर अपनी सराय की मालकिन मिसेस टोबाउस से पैसे लेते हैं। जब वहां के पादरी मिस्टर बारनबास को यह पता चलता है कि मिस्टर अब्राहम एडम्स भी एक पादरी हैं और वो लंदन अपने सरमन्स को पब्लिश कराने के लिए आए हैं, तो वो मिस्टर एडम्स से कहते हैं कि मैं तुम्हें किसी पब्लिशर से मिलवा सकता हूं। तो मिस्टर एडम्स वहां पर दोस्तों एक पब्लिशर से मिलते हैं और वो वह पब्लिशर कहता है कि मैं सरमन्स को खुद तो नहीं छाप सकता, लेकिन मैं आपको किसी दूसरे पब्लिशर से मिलवा सकता हूं। जैसे ही ये बातचीत हो ही रही होती है तो वहां पर दोस्तों शोर मचता है कि सराय के मालिक टोवाउस को वहां की काम करने वाली बेटी के साथ बिस्तर में आपत्तिजनक हालत में पकड़ लिया गया है। मिस्टर एडम्स के पैसे खत्म होने ही वाले होते हैं। मिस्टर एडम्स को पता चलता है कि वह अपने कुछ सरमन्स घर ही भूल आया है, तो वह आधे अधूरे सरमन्स को छपवाने से अब कोई फायदा नहीं है, इसलिए मिस्टर एडम्स अपने सरमन्स को ना छपवाने का निश्चय करते हैं और घर वापस जाने का डिसाइड करते हैं। किसके साथ? जोसेफ के साथ। वे दोनों घोड़ा गाड़ी में बैठ जाते हैं अपने घर जाने के लिए। Joseph Andrews घोड़ा गाड़ी चलाने वाले के पास बैठ जाता है और मिस्टर एडम्स बाकी की सवारियों के साथ बैठ जाते हैं। जो सवारियां उस घोड़ा गाड़ी के अंदर बैठी हैं वो आपस में बातचीत कर रहे हैं। उन लोगों के बीच में एक डिस्कशन चल रहा है जिसमें मिस्टर एडम्स को पता चलता है कि लियोनोरा नाम की एक लड़की है जिसे उसके मंगेतर ने धोखा दे दिया है। लियोनोरा की एक आंट है जिसने लियोनोरा को क्या सजेस्ट किया था कि उसे शादी करने के लिए एक अमीर लड़के का चयन करना चाहिए। और ये लड़की जो लियोनोरा है ये बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज है क्योंकि इसे दो लड़के प्यार करते हैं। एक गरीब लड़का जिसका नाम होरेशियो है, वो सच्चा प्यार करता है इस लियोनोरा से, और एक लड़का है बेलरमाइन। बेलरमाइन जो है ये बहुत ही लालची किस्म का इंसान है जो सिर्फ पैसे के लिए लियोनोरा से शादी करना चाहता है। लेकिन जैसे ही लियोनोरा के पिता यह कह देते हैं कि वह दहेज में कुछ भी नहीं देंगे, तो ये बेलरमाइन लियोनोरा को क्या करता है दोस्तों, छोड़ देता है, उससे शादी नहीं करता। घोड़ा गाड़ी में चल रहे सभी लोग आराम करने के लिए एक सराय में रुकते हैं। आराम करने के बाद वो अपनी यात्रा को फिर से एक बार प्रारंभ करते हैं। जोसेफ भी घोड़ा गाड़ी चलाने वाले के पास बैठ जाता है, लेकिन विचारों में डूबे हुए मिस्टर एडम्स यह भूल जाते हैं कि वो घोड़ा गाड़ी से यात्रा कर रहे थे। वो अपनी यात्रा को पैदल ही प्रारंभ कर देते हैं। मिस्टर एडम्स जो हैं जंगल के रास्ते से निकलते हुए जाते हैं, जहां पर उनकी मुलाकात एक स्पोर्ट्समैन से होती है जो शिकार करने के लिए वहां पर आया है और अपनी बहादुरी की बड़ी-बड़ी डींगे वो हाँक रहा है। लेकिन जैसे ही ये डिस्कशन हो रहा होता है तो जंगल से एक लड़की के चिल्लाने की आवाज आती है कि उसे कुछ, अ, लुटेरे ने पकड़ लिया है। इस आवाज को सुनने के बाद वहां से सबसे पहले ये स्पोर्ट्समैन भाग जाता है, लेकिन जो मिस्टर एडम्स हैं वो उस लड़की की मदद करने के लिए जंगल में आगे बढ़ते हैं। वह उन लुटेरों को भगाने में कामयाब होते हैं और उस लड़की को मिस्टर एडम्स बचा लेते हैं। एक लुटेरे से लड़ाई करने के दौरान वो उस लुटेरे की पिटाई इतनी कर देते हैं कि वो लुटेरा जो है वो बेहोश हो जाता है और बेहोश लुटेरे को वो सोचते हैं पहले तो ये लुटेरा जो है मर गया है। तो वहां के स्थानीय लोग जो होते हैं, जो लोकल लोग जो होते हैं, वो आसपास आ जाते हैं। वो उस लड़की को, मिस्टर एडम्स को और, और उस बेहोश लड़के को कहां पर ले जाते हैं, जस्टिस ऑफ पीस के पास ले जाते हैं। जैसे ही ये तीनों जस्टिस ऑफ पीस के पास जा रहे होते हैं तो बातचीत करते हैं वो लड़की और मिस्टर एडम्स। बातचीत के दौरान मिस्टर एडम्स को पता चलता है कि इस लड़की का नाम फैनी गुडविल है, जो जोसेफ की प्रेमिका है। ये दोनों एक दूसरे को बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं। इसी बीच दोस्तों उस बेहोश लड़के को भी होश आ जाता है, जो जस्टिस ऑफ पीस के सामने यह कहता है कि इस लड़की और मिस्टर एडम्स ने मुझे बहुत मारा है। तो जस्टिस ऑफ पीस जो है उसे छोड़ देते हैं और जो मिस्टर एडम्स हैं और वो लड़की जिसका नाम फैनी गुडविल है उन्हें सजा देना चाहते हैं। जैसे ही उन दोनों को सजा देने वाले होते हैं जस्टिस ऑफ पीस, तो वहां पर आए हुए लोगों में से एक आदमी मिस्टर एडम्स को पहचान लेता है और जस्टिस ऑफ पीस को बताता है कि यह एक पादरी हैं और बहुत ही अच्छे इंसान हैं। तो जस्टिस ऑफ पीस अपना फैसला बदलते हैं और फैनी गुडविल और मिस्टर एडम्स को छोड़ देते हैं। अब ये दोनों अपनी यात्रा को एक बार फिर से आरंभ करते हैं और जैसे ही ये आगे बढ़ते हैं तो ये एक सराय में रुकते हैं, जिस सराय में Joseph Andrews भी रुका हुआ होता है। वहां पर इन दोनों की मुलाकात Joseph Andrews से होती है। Joseph Andrews अपनी प्रेमिका फैनी गुडविल को देखता है और बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है। वो उसे गले लगाता है और जल्द से जल्द उससे शादी करना चाहता है। लेकिन मिस्टर एडम्स इन दोनों को समझाते हैं। वो कहते हैं कि तुम्हें इतनी जल्दी शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि तुम, तुम दोनों को अभी अपने गांव में सुरक्षित पहुंचना है। जैसे ही तुम वहां पर पहुंच जाओगे तो मैं तुम दोनों की शादी की घोषणा कर दूंगा और तुम दोनों की शादी करवा दूंगा। जैसे ही ये बातचीत चल रही होती है तो मिस्टर एडम्स के पास एक सराय का बिल आता है, जिसे चुकाने के लिए मिस्टर एडम्स के पास अब पैसे नहीं हैं। इसलिए वह पास के एक अमीर पादरी मिस्टर ट्रूलीवर के पास जाते हैं कि वो पैसे कुछ उधार मिल जाएं। लेकिन मिस्टर ट्रूलीवर जो हैं वो मिस्टर एडम्स की मदद करने से मना कर देते हैं। तभी एक गरीब पैडलर जो एक विक्रेता होता है वो पैसे उधार देता है किसको? मिस्टर एडम्स को, जिन पैसों से मिस्टर एडम्स सराय का बिल चुकाते हैं और वहां से ये तीनों निकल जाते हैं। यह तीनों अपनी यात्रा को एक जंगल के रास्ते से कंप्लीट कर रहे होते हैं, जहां इन्हें एक रोशनी दिखाई देती है। पहले तो ये तीनों बहुत ज्यादा डर जाते हैं कि ये कहां से रोशनी आ रही है, लेकिन बाद में इन्हें पता चलता है कि ये रोशनी तो किसी लाइट की है जिसे चोर लोग लेकर घूम रहे हैं, जो भेड़ बकरी चुराने के लिए यहां पर आए हैं। इस बार यह तीनों सराय में नहीं रुकते। ये तीनों क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं किसी सराय में ना रुकने का। और ये कहां रुकते हैं, मिस्टर एंड मिसेस विल्सन के यहां पर रुकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे आदमी हैं और इन तीनों की बहुत ज्यादा आवभगत भी करते हैं। इन्हें खाना खिलाते हैं और खाना खाने के बाद मिस्टर एंड मिसेस विल्सन इन्हें एक कहानी सुनाते हैं, जो कहानी में पता चलता है कि मिस्टर एंड मिसेस विल्सन का बड़ा बेटा बहुत ही पुराने समय में, मतलब बचपन में ही उसको चोरों ने चुरा लिया था। इन लोगों की कहानी सुनने के बाद मिस्टर एडम्स, फैनी गुडविल और Joseph Andrews को बहुत ही दुख होता है। लेकिन अगली सुबह इन्हें अपनी यात्रा एक बार फिर से प्रारंभ करनी होती है, तो वो मिस्टर एंड मिसेस विल्सन का धन्यवाद करते हैं और अपनी यात्रा को एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं। जैसे ही वो अपनी यात्रा काफी लंबी समय तक करते रहते हैं तो जो Joseph Andrews हैं और फैनी गुडविल है उन्हें भूख लगने लगती है और मिस्टर एडम्स को थकावट फील होने लगती है। तो मिस्टर एडम्स जो हैं वो आराम करने के लिए लेट जाते हैं।
और Joseph Andrews and Fanny Goodwill खाना खाने लगते हैं। जैसे ही मिस्टर एडम्स आराम करते हैं तो उन्हें हंटर ऑफ मैन के आदमी के पास कुत्तों का झुंड है, जो कुत्तों का झुंड किस पर हमला कर देता है? मिस्टर एडम्स, मतलब मिस्टर अब्राहम एडम्स पर कुत्तों का एक झुंड हमला कर देता है। यह देखकर जोसेफ एंड्रयूज एक लाठी उठाता है और उन कुत्तों को वहां से भगा देता है। पहले तो हंटर ऑफ मैन को बहुत गुस्सा आता है कि जोसेफ ने उसके कुत्तों को क्यों मारा, वो भी लाठी से। तो हंटर ऑफ मैन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, लेकिन जब हंटर ऑफ मैन की निगाह खूबसूरत फैनी गुडविल पर पड़ती है तो वह अपने विचारों को बदल देता है और एक योजना बनाता है कि वह किसी भी तरह से फैनी गुडविल के साथ सो जाए, कुछ समय उसके साथ बिता ले। तो हंटर ऑफ मैन के दिमाग में ये हवस भरे विचार आने लगते हैं। अपने इन बुरे इरादों को कामयाब करने के लिए हंटर ऑफ मैन इन तीनों को अपने साथ डिनर पर बुलाता है। डिनर के दौरान हंटर ऑफ मैन के नौकर इन तीनों के साथ क्या करते हैं दोस्तों, ताने देते हैं और बदतमीजी करते हैं। तभी जोसेफ एंड्रयूज और मिस्टर एडम्स यह समझ जाते हैं कि इन लोगों के इरादे जो हैं ठीक नहीं हैं। मिस्टर एडम्स फैनी गुडविल और जोसेफ एंड्रयूज को रसोई की खिड़की से कुदाकर वहां से वहां से भाग जाते हैं। जैसे ही हंटर ऑफ मैन को यह पता चलता है कि ये तीनों यहां से भाग गए हैं, तो इन तीनों को पकड़कर लाने का आदेश देते हैं हंटर ऑफ मैन। इनके हंटर ऑफ मैन के नौकर इन तीनों को ढूंढने में लग जाते हैं। ये तीनों एक सराय में पकड़ लिए जाते हैं, जहां पर मिस्टर एडम्स और जोसेफ एंड्रयूज की लड़ाई हंटर ऑफ मैन के नौकरों से होती है, लेकिन वह इस लड़ाई को हार जाते हैं। हंटर ऑफ मैन के नौकर जोसेफ एंड्रयूज और मिस्टर एडम्स को बंदी बनाते हैं और फैनी गुडविल को वहां से उठाकर ले जाते हैं। जब हंटर ऑफ मैन के नौकर फैनी गुडविल को उठाकर ले जा रहे होते हैं तो लेडी बूबी के नौकर भी उसी रास्ते से गुजर रहे होते हैं जहां से फैनी गुडविल को ले जाया जा रहा होता है। लेडी बूबी के नौकर फैनी गुडविल को पहचान लेते हैं और हंटर ऑफ मैन के नौकरों से बचा लेते हैं। जैसे ही फैनी गुडविल को लेडी बूबी के नौकर बचा लेते हैं तो वह बताती है कि जोसेफ एंड्रयूज और मिस्टर एडम्स एक सराय के अंदर बंदी बने हुए हैं। तो जो लेडी बूबी के नौकर हैं वो मिस्टर एडम्स और जोसेफ एंड्रयूज को भी बचा लेते हैं। अब ये तीनों सुरक्षित अपने इलाके में आ जाते हैं। अगली ही सुबह लेडी बूबी भी लंदन से वापस आ रही हैं। मिस्टर एडम्स अपने चर्च पहुंचकर जोसेफ एंड्रयूज और फैनी गुडविल की शादी की घोषणा करते हैं कि जल्द ही जोसेफ एंड्रयूज और फैनी गुडविल की शादी कर दी जाएगी। जैसे ही यह बात लेडी बूबी को पता चलती है कि फैनी गुडविल और जोसेफ एंड्रयूज एक दूसरे से शादी करने वाले हैं, तो वह मिस्टर एडम्स को अपने पास बुलाती हैं और उन्हें डांटती हैं, तुम्हें यह शादी नहीं करवानी चाहिए, और इस शादी को रुकवाने का प्रस्ताव मिस्टर एडम्स के सामने रखती हैं। जब मिस्टर एडम्स इसका कारण पूछते हैं तो लेडी बूबी इसका कारण बताती हैं कि ये दोनों अनपढ़ हैं और बच्चों की लाइन लगा देंगे, ना तो उन बच्चों की ठीक से परवरिश हो पाएगी, ना वो पढ़ लिख पाएंगे, जिससे इलाके में भिखारियों की जो जनसंख्या है वो बढ़ जाएगी। Joseph Andrews इस रीजन की वजह से दो प्यार करने वालों को अलग नहीं करना चाहते, इसलिए वह लेडी बूबी से कहते हैं नहीं, मैं इन दोनों की शादी करवा दूंगा। लेडी बूबी इस शादी को किसी भी तरह से रुकवाना चाहती हैं, इसलिए वो एक वकील को हायर करती हैं जिसका नाम क्या है दोस्तों, स्काउट है। वह उस वकील से कहती हैं कि इस शादी को किसी भी तरह से कानूनी तरह से रुकवाया, रुकवा दिया जाए। इस केस की सुनवाई होने से पहले लेडी बूबी का एक भतीजा जिसका नाम मिस्टर बूबी है, वह अपनी नई नई पत्नी को लेकर यहां पर आता है जिसका नाम पामिला है, जो जोसेफ की बहन भी है। लेकिन लेडी बूबी जो हैं वो मिस्टर बूबी और पामिला को भी अपनी योजना में शामिल कर लेती हैं और इन दोनों से यह बताती हैं कि फैनी गुडविल जो है वो एक अनपढ़ लड़की है जो जोसेफ के लायक बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए मैं इस शादी को रुकवाना चाहती हूं। और यह दोनों भी लेडी बूबी के साथ मिल जाते हैं। लेडी बूबी एक ब्यू डिडेपर नाम के आदमी को हायर करती हैं जो जोसेफ और फैनी गुडविल के बीच में दरार डाल सके, या तो फैनी गुडविल पर हमला कर सके या फिर फैनी गुडविल को अपने प्यार में फंसा सके, जिससे कि Joseph Andrews और फैनी गुडविल को अलग कर दिया जाए। लेकिन ब्यू डिडेपर अपने इस काम में कामयाब नहीं हो पाता। दूसरी तरफ मिस्टर एडम्स, फैनी गुडविल और Joseph Andrews एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं। तभी उन तीनों के पास एक संदेश आता है कि मिस्टर एडम्स का बड़ा बेटा डिक नदी में गिर गया है। यह संदेश सुनते ही मिस्टर एडम्स नदी की तरफ भाग पड़ते हैं, लेकिन जब मिस्टर एडम्स नदी के पास पहुंचते हैं तो उनके बेटे डिक को पहले ही कोई बचा लेता है और उसको बचाने वाला और कोई नहीं, वही पैडलर है जिसने एक बार मिस्टर एडम्स को पैसे उधार दिए थे सराय का बिल चुकाने के लिए। इस बार उन्होंने उसके बड़े बेटे को भी बचा लिया है। मिस्टर एडम्स उस विक्रेता को अपने घर ले जाते हैं, मतलब पैडलर को अपने घर ले जाते हैं। घर पर मिस्टर एडम्स, वो पैडलर और फैनी गुडविल और Joseph Andrews एक साथ खाना खाते हैं। खाना खाने के दौरान पैडलर जो है वो मिस्टर एडम्स को यह बताता है कि फैनी गुडविल जो है मिस्टर एंड्रयूज की खोई हुई बेटी हो सकती है। यदि ऐसा हुआ तो Joseph Andrews और फैनी गुडविल एक दूसरे के भाई बहन होंगे।
ऐसा, यदि ऐसा हुआ तो Joseph Andrews और फैनी गुडविल की शादी नहीं होगी। जब यह बात लेडी बूबी को पता चलती है तो लेडी बूबी बहुत खुश हो जाती हैं, क्योंकि अगले ही दिन मिस्टर और मिसेस एंड्रयूज आकर अपनी बेटी को पहचान लेंगे। यदि ऐसा हुआ तो Joseph Andrews और फैनी गुडविल की शादी नहीं होगी। जो ब्यू डिडेपर है दोस्तों, यह अपनी हवस मिटाने के लिए फैनी गुडविल के कमरे में सोना चाहता है, मतलब फैनी गुडविल के साथ ये सोना चाहता है, इसलिए वह फैनी गुडविल के कमरे में जबरदस्ती घुस जाता है। लेकिन वह गलती से फैनी गुडविल के कमरे में तो नहीं जाता, वो घुस जाता है मिसेस स्लिपस्लोप के कमरे में। जहां पर मिसेस स्लिपस्लोप मदद के लिए चिल्लाती हैं तो वहां पर मदद के लिए मिस्टर एडम्स आते हैं। जब मिस्टर एडम्स ब्यू डिडेपर को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो वह गलती से मिसेस स्लिपस्लोप को पकड़ लेते हैं और आरोप यह लगता है कि मिसेस स्लिपस्लोप के साथ मिस्टर एडम्स ने ही बदतमीजी करने की कोशिश की है। इस बात को सुनने के बाद मिस्टर एडम्स का मानसिक संतुलन थोड़ा सा बिगड़ जाता है, जिसके कारण वह अपने कमरे में सोने के लिए चले जाते हैं। लेकिन मानसिक संतुलन बिगड़ने के कारण वो अपने कमरे की बजाय फैनी गुडविल के कमरे में घुस जाते हैं और वहीं पर सो जाते हैं। यह सारी चीजें जब Joseph Andrews को पता चलती हैं कि मिस्टर एडम्स फैनी गुडविल के कमरे में रात भर सोया है तो उसे बहुत बुरा लगता है। लेकिन मिस्टर एडम्स जोसेफ को समझाते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और वो पिछली रात का वाकया Joseph Andrews को बताते हैं कि उनके मानसिक संतुलन बिगड़ने के कारण वो गलती से फैनी गुडविल के कमरे में आ गए थे और उनके बीच कुछ भी नहीं हुआ है। तो इस बात को Joseph Andrews जो है मान लेता है, जिसके बाद मिस्टर एडम्स वहां से चले जाते हैं। इसके बाद फैनी गुडविल और जोसेफ एक दूसरे से बात करते हैं कि यदि वे दोनों भाई बहन निकले तो वो कभी भी तमाम उम्र शादी नहीं करेंगे। अगले ही दिन मिस्टर और मिसेस एंड्रयूज आते हैं और अपनी फैनी गुडविल को पहचान लेते हैं, जिसके बाद यह साबित हो जाता है कि फैनी गुडविल और मिस्टर एक दूसरे के भाई बहन हैं। लेकिन मिस्टर एंड मिसेस एंड्रयूज एक बात और बताते हैं कि जो Joseph Andrews है वो उनका रियल सन नहीं है, क्योंकि वह तो वो बच्चा है जिसे फैनी गुडविल के बदले में उसके पालने में रख दिया गया था। यह बात जानने के बाद Joseph Andrews बहुत खुश हो जाता है कि अब जो फैनी गुडविल है वह उसकी बहन नहीं है, इसीलिए वह उससे शादी कर सकता है। तभी इस सारी चीजों के दौरान Joseph Andrews के सीने पर एक बर्थ मार्क है। उस बर्थ मार्क को देखने के बाद जो पैडलर है उसे याद आता है मिस्टर एंड मिसेस विल्सन की फैमिली का। मिस्टर एंड मिसेस विल्सन की फैमिली ने जो अपना बेटा बचपन में खोया था उसके सीने पर भी यही बर्थ मार्क था जो Joseph Andrews के सीने पर है। तो दोस्तों Joseph Andrews जो हैं रियल में ये किसके सन हैं? मिस्टर एंड मिसेस विल्सन के सन हैं। तो उन दोनों को भी वहां पर बुलाया जाता है। मिस्टर एंड मिसेस विल्सन अपने बेटे जोसेफ को पहचान लेते हैं और उसे अपने सीने से लगा लेते हैं। अब यह साबित हो जाता है कि फैनी गुडविल जो है वो मिस्टर एंड मिसेस एंड्रयूज की बेटी है और Joseph Andrews Mr and Mrs Wilson का बेटा है। तो ये दोनों दोस्तों क्या होता है कि अपनी शादी करने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और शादी की तैयारियों में लग जाते हैं। अब लेडी बूबी का सर भी शर्म से झुक जाता है और वो वहां से चली जाती हैं और अगली ही सुबह वो लंदन के लिए निकल जाती हैं ता, ताकि वो नए लड़कों के साथ सेक्सुअल प्लेजर ले सकें। दोस्तों इसी के साथ ये कहानी जो है खत्म हो जाती है। आई होप ये कहानी आप लोगों को समझ में आई है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।